नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम। हम सहोद्र है आर्य राष्ट्र के रहने वाले मेरे भाई, आप सभी को मेरा नमस्कार है, स्वागत है आप सभी का अपने इस पसंदीदा प्रोग्राम NADI VAIDYA KAYAKALP के अंदर। आज हम बात करते हैं हरड़ पर। हरड़ जो है, हरित की हरति रोगान इति विभयम अभयम करोति, जो आपको किसी भी प्रकार के रोगों के भय से मुक्त कर दे, रोगों का जो हरण कर दे, और माता की तरह से जैसे माता अपने गर्भ के बच्चे को नुकसान नहीं होने देती, उसी तरह से हरड़ भी को माता कहा गया है और उसी तरह से आपकी रक्षा करती है जैसे एक माता अपने बच्चे की रक्षा करती है। हर प्रकार के रोग को नष्ट करने के लिए हरड़ अति उत्तम होती है। हरड़ जो है एक छोटी हरड़ होती है जिसको काली हरड़ कहते हैं। अगर इसको अरंड के तेल में भून करके सुबह सुबह खा लिया जाए तो यह हरड़ पेट को साफ कर देती है। एक हरड़ बड़ी होती है जो हम छोटे बच्चों को देते हैं जिनको उल्टी दस्त लग जाते हैं या पीले दस्त हो जाते हैं, वो बड़ी हरड़ पानी में घिस करके खिलाते हैं। और एक हरड़ जो है जो नॉर्मल साइज की होती है, ना बड़ी होती है ना काली होती है, उस हरड़ का छिलका जो है हरड़, बहड़ा और आंवला त्रिफले में प्रयोग किया जाता है, जिसमें हरड़, बहड़ा, आंवला तीन प्रकार का जो होता है जो पेट को साफ करने के लिए प्रयोग होता है, धात रोग में प्रयोग होता है। वैसे अगर हरड़ को आप सुबह सुबह हरड़ के साथ नमक मिला करके प्रयोग कर लेते हैं तो ये डाइजेशन का काम करती है। अगर हरड़ के साथ गुड़ मिला करके प्रयोग करते हैं तो ये ताकत का काम करती है। हरड़ अलग अलग रूप में अलग अलग ऋतु के अनुसार इसका प्रयोग किया जाता है। हमारे साथ भाई कुंज बिहारी जी जुड़ चुके हैं। कुंज बिहारी जी कहते हैं, वैद्य जी क्या सुबह की बासी लार आंखों में लगाने से आंखें स्वस्थ रहती हैं? सुना है और बहुत से लोग करते भी हैं, लेकिन अगर आपकी आंखों के अंदर प्याज का रस, गुलाब जल और इनको बराबर मात्रा में मिलाकर और शहद, इनको बराबर मात्रा में मिलाकर प्रयोग किया जाए तो वह भी आंखों को साफ करता है, आंखों में बल देता है। लेकिन अगर आपका पेट साफ रहता है तो बहुत ही अच्छी बात, कभी आपकी आंखें खराब नहीं होती। आंख खराब होने के लिए कब्ज होना, यानी आंख तभी खराब होती है जब आपका पेट खराब होता है। भाई नरेंद्र कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं। वैद्य जी नमस्कार, बबूल की फली का प्रयोग कितने दिन प्रयोग कर सकते हैं और कब प्रयोग करें, सुबह या शाम को? सुबह शाम दोनों समय प्रयोग कर सकते हैं, आजीवन प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी मात्रा में, आधा ग्राम, एक ग्राम या ज़्यादा से ज़्यादा चार ग्राम तक हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। सारी ज़िंदगी इसका प्रयोग कर सकते हैं, कोई समय सीमा इसके लिए नहीं होती है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। <clears throat> बहुत से लोग हरड़ के बारे में जो है हरड़ की गुठली का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन आयुर्वेद कहता है कि हरड़ के छिलके का ही प्रयोग करना चाहिए और हर रात को भिगो करके सुबह सुबह प्रयोग कर ली जाए, अति उत्तम हो जाती है। नहीं तो इसका चूर्ण बना करके इसमें मिश्री बराबर मात्रा मिला करके महिलाओं के लिकोरिया रोग को दूर करता है, पुरुषों में धात रोग को दूर कर देता है। और जहाँ अमनोहरिया हो जाता है, यानी ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है महिलाओं में मेंसेस के समय में, तब हम अगर हरड़ के साथ मिश्री मिला करके इसके पानी का प्रयोग करते हैं तो तुरंत ब्लीडिंग को रोक देता है।
अगर बाल झड़ते हों या रूसी या फ्रांस हो तो इस हरड़ का पानी कवाथ बना करके लोहे की कढ़ाई में डाल करके उससे हम अगर अपने बालों को साफ कर लेते हैं तो उससे रूसी फ्रांस जैसा रोग दूर हो जाता है। शंकर शोभेकर जी कहते हैं, वैद्य जी आपके द्वारा बताई गई कैंसर की भेड़ के दूध वाली दवा के बारे में यूट्यूब पर सभी और देखा कहीं नहीं, कृपया यही आप मात्रा बता दीजिए। भेड़ के दूध की मात्रा जो है उतनी डालनी चाहिए जब वो एक आटे की तरह से हो जाए, उसको रगड़ते रगड़ते हम उसको टाइट कर सकें। निश्चित मात्रा नहीं होती, इतना डालिए कि आटे की तरह से वो नरम हो जाए और उसको डाल करके रगड़ते रहें और वो ठीक हो जाएगा। रगड़ते रगड़ते वो सूख जाए, इस तरह से उसकी भावना देनी होती। कम से कम सात भावनाएं भेड़ के दूध की डालेंगे तो आपकी उत्तम जो है कैंसर की औषधि बन जाएगी। सतीश कुमार जी कहते हैं, गुरु जी प्रणाम, <clears throat> मेरे लेफ्ट साइड में गुड़गुड़ होती है पेट में और पैरों में दर्द रहता है, वेट नहीं बढ़ता है, गुरुजी कोई उपाय बताइए प्लीज। <clears throat> देखिए आपका मैं जवाब जो है दो दिन पहले दे चुका हूँ। पेट में गुड़गुड़ रहने का मतलब आपका पेट साफ नहीं होता। पेट साफ करने के लिए अग्नि को तेज़ कीजिए। जितना आप अग्नि को तेज़ करेंगे और मल को साफ करेंगे तो आपका पेट साफ हो जाएगा। पंचसकार चूर्ण से आप पेट साफ कर सकते हैं, अविपत्तिकर चूर्ण से पेट साफ कर सकते हैं, लवण भास्कर चूर्ण भोजन के बीच में प्रयोग करने से गुड़ गुड़ खत्म हो जाती है। और मैंने बहुत से प्रोग्राम बनाए, आप उनको देख लीजिए, उनसे ठीक हो जाएंगे। गच्छामि पुनर्मिलनाय, जा रहा हूँ दोबारा मिलने के लिए। इन्हीं भावों के साथ कि आप स्वस्थ रहें, अपने परिवारजनों को स्वस्थ रखें, भारतवर्ष को स्वस्थ रखें। जय भारत।